Hello friends, welcome back to my YouTube channel J to Z kitchen. आज हम बनाने वाले हैं चिकन बिरयानी और इसे हम बहुत ही डिफरेंट तरीके से बनाएंगे। इससे जो है आपका चिकन बिल्कुल भी नहीं टूटने वाला और एकदम परफेक्ट आपकी जो biryani बनके रेडी होने वाली है और चावल भी इसका एकदम परफेक्ट खिला खिला बन के रेडी होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना वक्त जाए के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और मैं इसी तरह से आपके लिए मज़ेदार वीडियो लाती रहूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
सुपर डिलीशियस और अमेजिंग सी biryani बनाने के लिए हमने लेना है वन के जी चिकन और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक और फूड कलर। इसे अच्छे से मिक्स करना है और इसे हमें कोई मैरिनेट करके रखना नहीं है। तो बस इसके बाद हमने लेना है ऑयल और ऑयल में हमने जो है चिकन को अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो चिकन हमारा जब तक फ्राई हो रहा है हम चावलों को बना लेते हैं। तो इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं मीडियम टू हाई फ्लेम पे। इसके बाद हमने लेना है चावल बनाने के लिए पतीला, उसमें हम रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे और एक प्याज को अच्छी तरह से भूनकर उसे निकाल लेंगे। इसके बाद हमने इसमें ऐड करना है होल स्पाइसेस, जिसमें मैंने तेज़ पत्ता, लौंग, इलायची, दालचीनी का टुकड़ा सब डालकर इसमें मैंने पानी ऐड कर दिया है। उसके साथ ही मैंने हरी मिर्च और नींबू डालकर उसे भी अच्छे से बॉईल कर लिया। जैसे ही बॉयल आया है, मैंने इसमें जो है extra long grain basmati rice ली है, उसे मैंने एक घंटे पहले शो करने के लिए रख दिया था। इसे इसमें ऐड कर लेना है। इसे अच्छे से चला लेंगे और इसके साथ ही हम जो है यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। और इसके बाद इसे अच्छे से चलाने के बाद इसे हमने जो है फ्लेम को हाई ही रखना है। हाई फ्लेम पे एक इसमें उबाला आने तक का वेट करेंगे। तो ये देखिए इसमें अच्छे से उबाला आ गया है, पानी भी इसमें काफ़ी हद तक शोक होने लगा है, देख सकते हैं। तो यहीं पे हमने जो है फ्लेम को एकदम लो कर लेना है और लो फ्लेम पे कवर करके आठ से दस मिनट कुक कर लेना है। तो ये देखिए दस मिनट के बाद मैंने चेक किया, चावल एकदम परफेक्ट बना था। और अब हमने जो है चिकन को भी, ये देखिए चिकन हमारा भी काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गया है और इस पर कितना प्यारा कलर दिख रहा है ना। तो इसीलिए हमने जो है थोड़ा सा फूड कलर डाला है ताकि इससे जो काफ़ी अमेजिंग कलर आता है और दिखने में बहुत ही अट्रैक्टिव होता है। तो इसे हम निकाल लेते हैं। चिकन हमारा काफ़ी अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। तो हमने जो है एक किलो चिकन बहुत ही कम तेल में और एक साथ ही फ्राई कर लिया है। देख सकते हैं कितना परफेक्ट फ्राई हुआ है। तो बस इसे हम जो है निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, जिस तरह से हम बना रहे हैं स्टेप बाय स्टेप, आप भी वैसे ही फॉलो करें, आपका टाइम भी बचेगा और बहुत सारी चीज़ें भी बचेंगी। तो बस उसी ऑयल में हमने डालना है प्याज और प्याज को हमने जो है थोड़ा सा नमक डालकर इसे अच्छी तरह से गला लेना है। प्याज हमारा जो है एकदम परफेक्ट गलना चाहिए। तो ये देखिए हमारा प्याज भी काफ़ी हद तक गल चुका है, इसे हमने जो है मीडियम फ्लेम पे काफ़ी अच्छे से गला लिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और बिरयानी मसाला। इसके अलावा हमने कुछ भी ऐड नहीं करना है। बारीक कटा हुआ हरी मिर्च ऐड करेंगे और इन सबको अच्छे से भून कर हम इसमें चिकन को ऐड कर लेंगे। तो चिकन देखिए काफ़ी अच्छे से इसमें हमने जो है चला लेना है, अच्छे से मसाले में भुनेंगे। ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता डालेंगे और इसे आठ से दस मिनट कुक करेंगे। तो ये फाइनली हमारा जो चिकन है वो भी बन चुका है। तो अब हम चलते हैं लेयरिंग की तरफ। तो हमने चावलों में से जो है ये तीन चौथाई जो है हमने चावल निकाल लिया है। उसके ऊपर से डालना है हमने चिकन, फूड कलर और ऊपर से वापस से हमने डालना है चावल। इसी तरह से हमने जो है स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो यहाँ पे आप फूड कलर स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको नहीं पसंद है तो। वैसे देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो ऊपर से हमने जो प्याज जो रखा था उसे भी डाल देंगे और इसे कवर करके कुछ हैवी ऊपर से रख देंगे ताकि इसका स्टीम अच्छे से रहे। और ये इसे हमने जो है दस मिनट स्टीम करना है और गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद दस मिनट के बाद हमने इसे जो है सर्व कर लिया है। तो देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, चावल भी कितना परफेक्ट बना है और biryani भी कितनी अमेजिंग दिख रही है। फ्रेंड्स, इसका टेस्ट भी बहुत ही लाजवाब होता है। एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा क्योंकि इसमें मसाले भी बहुत ही कम होते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे हमने जो है एक मज़ेदार सी चटनी के साथ सर्व कर लिया है। अगर आपको इस चटनी की रेसिपी चाहिए तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में भर भर कर कमेंट कीजिए। मैं इस रेसिपी को आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी और आपको भी बताऊंगी कि ये चटपटी चटनी कैसी बनती है।
तो देखा फ्रेंड्स, हमने कितना मज़ेदार और कितना चटपटेदार एकदम biryani बनाकर रेडी कर ली है। फ्रेंड्स, आप इसे बिना चटनी के भी खा सकते हैं या फिर आप चटनी के भी खा सकते हैं। ये इतना चटपटेदार होता है कि बिना चटनी के भी इसे खाया जा सकता है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर इसी तरह से एक और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। बाय।